नमस्कार, INBCN NEWS के DIN VISHESH कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। लोगों के बीच में सुरक्षा जागरूकता को बढ़ाने के लिए साथ ही 4 मार्च को इस कार्यक्रम की स्थापना को याद करने के लिए हर वर्ष भारत में राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस अभियान मनाया जाता है। भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद एक शाश्वत संस्था है जिसके लिए लोक सेवा के लिए गैर लामस और गैर सरकारी संस्था जो 8000 सदस्यों के साथ मुंबई में सोसाइटी एक्ट के तहत 4 मार्च 1967 में स्थापित हुई थी।
सुरक्षा, स्वास्थ्य और पर्यावरण संबंधी सहायता सेवा के साथ उनको लाभ पहुंचाने के द्वारा उनकी आर्थिक नुकसान और विभिन्न मानव समस्या सहित जीवन के घाटे को कम करने और बचाने के लिए वार्षिक आधार पर ये एक राष्ट्रीय आंदोलन है। निजी क्षेत्रों में व्यापक तौर पर सुरक्षा जागरूकता कार्यक्रम के प्रदर्शन के द्वारा औद्योगिक दुर्घटना से कैसे बचा जाए के बारे में लोगों को जागरूक बनाने के लिए पूरे उत्साह के साथ इसे मनाया जाता है, जो किसी भी सुरक्षा कानून के द्वारा ढकान नहीं हुआ है। पूरे सप्ताह अभियान को मनाने के दौरान सुरक्षा जरूरतों के तहत लोगों के लिए विभिन्न प्रकार की खास गतिविधियों को प्रदर्शित किया जाता है। स्वास्थ्य संगठनों और औद्योगिक सदस्यों सहित सरकारी और गैर सरकारी संस्थाओं में एक संशक्ति के द्वारा इसे मनाया जाता है। निम्न लक्ष्यों को पूरा करने के लिए परिषद के द्वारा एचसीएन नारों और संदेशों के साथ सभी केंद्रीय डिजाइन, विज्ञापन संबंधी सामानों और उपयोगी छपाई और उपयोगी छपाई के साथ वो अच्छे से उपलब्ध कराते हैं।
बॉलीवुड में कई सितारों ने अपने अभिनय से कुछ खास चरित्रों को जीवित किया है। किसी ने खलनायक की भूमिका में तो किसी ने मां के किरदार में खुद को इस तरह पिरोया कि लोग उन्हें असल जिंदगी में भी पर्दे से जोड़कर देखने लगे। ऐसी ही कलाकार रही दीना पाठक। भारतीय सिनेमा जगत में दीना पाठक ने न सिर्फ अभिनय के क्षेत्र में अपना डंका बजाया, बल्कि उन्होंने थिएटर जगत को सिनेमा के साथ जोड़ने में बेहद अहम भूमिका निभाई। आज ही के दिन 1922 में उनका जन्म हुआ था।
आज़ादी से पहले महिलाओं का रंगमंच से जुड़ाव बेहद कम होता था। ऐसे समय में भी दीना पाठक ने रंगमंच को अपनी कर्मभूमि बनाई और उसमें सफलता हासिल करने की कोशिश की। अंग्रेजों से लड़ाई की जंग में दीना पाठक ने अपना योगदान दिया था। उन्होंने नुक्कड़ और नाटकों द्वारा जनता को अंग्रेजों के खिलाफ एकजुट होने की अपील की थी। गुजराती थिएटर को अपनी पहचान दिलाने में दीना पाठक का बेहद अहम योगदान रहा। 1940 से ही दीना पाठक गुजराती थिएटरों में काम करने लगी। दीना पाठक ने बलदेव पाठक से शादी की थी और उनकी दो बेटियां भी हैं, जिनके नाम है सुप्रिया पाठक और रत्ना पाठक। दीना पाठक की बेटियां रत्ना पाठक और सुप्रिया पाठक भी हिंदी कला जगत की चर्चित अभिनेत्री है।
दोनों ने ही अधिकतर हास्य प्रधान टीवी कार्यक्रमों में अपनी छाप छोड़ी। 4 मार्च 1922 को जन्मी दीना पाठक ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत एक गुजराती फिल्म से की थी। हालांकि इसके बाद उन्होंने सिनेमा से मुंह मोड़ थिएटर का ही रुख किया और फिर तकरीबन 20 साल बाद सिनेमा जगत में वापसी की। लेकिन दीना पाठक ने जब वापस सिनेमा का रुख किया तो वह करीब 44 साल की हो चुकी थी। इस उम्र में उन्होंने बासु भट्टाचार्य की फिल्म उसकी कहानी में काम किया, जिसके लिए उन्हें बंगाल जर्नलिस्ट एसोसिएशन अवार्ड से नवाजा गया। 1960 के ही समय उन्होंने कई फिल्मों जैसे सत्यकाम, सात हिंदुस्तानी और गुरु जैसी फिल्मों में भी काम किया। उनकी कुछ अन्य प्रसिद्ध फिल्मों में मौसम, किनारा, किताब, चितचोर, घरौंदा, गोलमाल, खूबसूरत आदि शामिल है।
देश की आज़ादी दिलाने में अहम भूमिका निभाने वाले गदर पार्टी के संस्थापक और प्रसिद्ध भारतीय क्रांतिकारी लाला हरदयाल ने विदेशों में रहकर भारतीय आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी। साथ ही वहां रहने वाले भारतीयों को देश की आज़ादी के लिए प्रेरित और प्रोत्साहित किया। हरदयाल ने अंग्रेजी भाषा से नफरत होने पर सिविल सेवा परीक्षा नहीं दी थी। उन्होंने ही अमेरिका में रहने वाले प्रवासी भारतीयों को प्रथम विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ भारत में सशस्त्र क्रांति के लिए प्रेरित किया था। आज ही के दिन उन्नीस सौ उनतीस में उनका निधन हुआ था।
क्रांतिकारी लाला हरदयाल का जन्म 14 अक्टूबर अठारह को दिल्ली के एक माथुर कायस्थ परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम गौरी दयाल और माता भोली रानी के सात बच्चों में छठे नंबर के थे। उनके पिता जिला अदालत में रीडर थे। लाला हरदयाल बचपन से आर्य समाज से काफी प्रभावित थे। उनकी प्रारंभिक शिक्षा कैम्ब्रिज मिशन स्कूल में हुई। बाद में संत स्टीफन कॉलेज दिल्ली से संस्कृत में स्नातक की डिग्री हासिल की। उन्होंने पंजाब विश्वविद्यालय लाहौर से पहले अंग्रेजी साहित्य में, फिर संस्कृत साहित्य में मास्टर की डिग्री प्राप्त की। अध्ययन के प्रति उनकी रुचि को देखते हुए सरकार ने उन्हें 200 पाउंड की छात्रवृत्ति प्रदान की गई। इससे वह उच्च शिक्षा के लिए लंदन चले गए और वर्ष 1905 में ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में दाखिला लिया। लाला हरदयाल को लंदन में रहते हुए अंग्रेजी भाषा से ऐसी घृणा हुई कि उन्होंने उसे दूरी बना ली। यहाँ तक कि उन्होंने अंग्रेजी भाषा में इंडियन सिविल सर्विसेज की तैयारी का भी विचार त्याग दिया, जबकि उन्हें इस परीक्षा में सफल होने का प्रबल दावेदार माना जा रहा था। उन्होंने भारत सरकार द्वारा दिए जाने वाले वजीफे को भी ठुकरा दिया। अंग्रेजी से नफरत के बाद उन्होंने अपना जीवन ही बदल दिया। उन्होंने सादा जीवन को अपना लिया।
BCN news के DIN VISHESH कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसे अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN NEWS। नमस्कार।